नमस्कार, VKB NEWS के सुबह के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज के हेडलाइंस पर।
एपीएमसी चुनाव में 18 पदों के लिए उनहत्तर उम्मीदवार मैदान में। 28 सितंबर को 12 बजे तक नाम वापसी का समय। प्रभाग पद्धति से चुनाव कराने के विरोध में कोर्ट जाएंगे विदर्भवादी नेता, करेंगे वार्ड पद्धति से चुनाव कराने की मांग। और उच्च न्यायालय ने आम्बेडकर अस्पताल को लेकर सरकार को दिया अल्टीमेटम, हलफनामा दायर करने का दिया अंतिम मौका।
और अब खबरें विस्तार से।
भारी उत्साह के बीच कृषि उत्पन्न बाजार समिति कलमना चुनाव के आखिरी दिन उनचालीस फॉर्म भरे गए। आखिरी दिन तक नामांकन दाखिल करने वालों की संख्या अब उनहत्तर हो गई है, यानी अठारह पदों के लिए उनहत्तर लोग दावेदारी कर चुके हैं। वैसे कुल छिहत्तर फॉर्म भरे गए हैं, लेकिन कई उम्मीदवारों ने दो दो फॉर्म भरे हैं। वास्तविक संख्या उनहत्तर है। अट्ठाईस सितंबर से बारह अक्टूबर तक नामांकन वापसी का समय है। व्यापारी आढ़तिया वर्ग में सबसे ज्यादा लोगों की दिलचस्पी दिखाई दी। कुल बाईस लोगों ने इस वर्ग में नामांकन भरा है। कृषि उत्पन्न बाजार समिति कलमना चुनाव में बाईस लोगों के नामांकन भरने से व्यापारी आढ़तिया वर्ग में माहौल और गर्म हो गया है। सबसे खास बात यह है कि अभी पार्टियों ने अपने अपने उम्मीदवारों को केवल फॉर्म भरने को कहा है, लेकिन कोई भी पार्टी या पार्टी के नेता सामने नहीं आ रहे हैं। इससे अभी तक सस्पेंस कायम है। लोग नेताओं के आश्वासन पर फॉर्म भर रहे हैं, लेकिन ऊंट कब किस करवट बैठेगा ये कहना मुश्किल ही लग रहा है। शुक्रवार को प्रकाश वाधवानी के समर्थन में कई व्यापारी संगठनों के प्रतिनिधि उपस्थित रहे और उनका नामांकन करवाया। दूसरे नंबर पर राजेश छाबरानी रहे, उसके साथ भी कई व्यापारियों को देखा गया। अविनाश मैनानी, प्रताप मोटवानी ने भी नामांकन भरा। कई अन्य लोग खुद फॉर्म खरीद रहे थे और नामांकन भर रहे थे। नामांकन के आखिरी दिन भी अनेक लोगों ने फॉर्म खरीदे और आनन फानन में फॉर्म भरा। Nagpur में महानगर पालिका चुनाव को लेकर वास्तविक लड़ाई शुरू होने के लिए भी भले ही काफी समय हो, लेकिन राज्य सरकार द्वारा तीन सदस्यीय प्रभाग पद्धति से निर्णय लेते ही कई राजनीतिक दलों को पसीना छूट रहा है। उल्लेखनीय है कि अब तक महानगर पालिका का चुनाव वार्ड पद्धति से होने या फिर केवल दो सदस्यीय प्रभाग पद्धति से होने का अनुमान लगाया जा रहा था, किंतु अचानक तीन सदस्यीय प्रभाग पद्धति की घोषणा हो गई। ऐसे में प्रभाग का दायरा बड़ा होने से चुनाव के दौरान होने वाले खर्च को लेकर भी राजनीतिक दलों के माथे पर बल पड़ने लगे हैं। जानकारों के अनुसार तीन सदस्यीय चुनाव रणनीति के तहत लड़ा जाता है, जिसके लिए राजनीतिक दल सोची समझी रणनीति तैयार करते हैं।
अमूमन तीन सदस्यीय प्रभाग पद्धति में किसी एक प्रत्याशी को रखकर उसके साथ जुड़ने वाले दो अन्य पार्षदों की जिम्मेदारी इसी प्रत्याशी पर डाल दी जाती है। चुनाव जीतने तथा सत्ता आने पर कोई बड़ा पद देने का लालच देकर अब तक इसी तरह की रणनीति अपनाई जाती रही है। किंतु महानगर पालिका की हालत से वरिष्ठ पार्षद भलीभांति वाकिफ हो चुके हैं। बुरी तरह कंगाली तथा आय के कोई नए स्रोत नहीं होने से अब वरिष्ठ पार्षद भी अलग से कोई बड़ी जिम्मेदारी लेने से कतरा रहे हैं। जानकारों के अनुसार भाजपा ने अधिकांश पार्षदों को बदलने का निर्णय लिया है। ऐसे में उसे वरिष्ठ पार्षदों के साथ में लेकर ही नए प्रत्याशियों की जीत सुनिश्चित करनी होगी। किंतु वरिष्ठों को इस जिम्मेदारी के लिए मनाना आसान नहीं दिखाई दे रहा है। राजनीतिक जानकारों के अनुसार वास्तविक रूप से चुनावी सरगर्मियां शुरू होने तथा टिकट बंटवारे का सिलसिला शुरू होने के बाद कई राजनीतिक दलों को झटके लगने की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है। चुनाव में भले ही कोई नई बात नहीं हो, लेकिन इसे लेकर अभी से अफवाहों का बाजार गर्म हो गया है। कुछ पार्षदों को लेकर अभी से उनके द्वारा दल बदलने की संभावनाएं जताई जा रही हैं। Nagpur के कामठी रोड पर स्थित डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर अस्पताल के कायाकल्प को लेकर कुणाल राउत की ओर से हाईकोर्ट में जनहित याचिका दायर की गई। इस संदर्भ में सरकार की ओर से दिए गए आश्वासन के बावजूद कुछ नहीं किए जाने पर अब अवमानना की याचिका दायर की गई थी। अवमानना पर हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को प्रकल्प की वास्तविकता उजागर करने के लिए काफी समय देने के बावजूद जवाब दायर नहीं किया गया, जिस पर अब न्यायाधीश अतुल चांदुरकर और न्यायाधीश पुष्पा गनेडीवाला ने जवाब दायर करने के लिए अल्टीमेटम देते हुए दो सप्ताह का अंतिम समय प्रदान किया। अदालत को बताया गया कि उप मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में आम्बेडकर अस्पताल के कायाकल्प को लेकर 24 फरवरी 2021 को बैठक ली गई, जिसमें एक करोड़ रुपए के संशोधित प्रस्ताव पर चर्चा की गई। ये प्रस्ताव राज्य सरकार के विचाराधीन है। सरकार की ओर से खुलासा किए जाने के बाद अदालत ने बैठक के बाद इस संदर्भ में हुई गतिविधियों की जानकारी देने के आदेश सरकारी पक्ष को दिए। उल्लेखनीय है कि वर्ष 2016 में राउत ने हाईकोर्ट में जनहित याचिका दायर की थी, जिस पर सरकार ने 7 जनवरी 2017 को हलफनामा दायर किया था। एक वर्ष बाद 31 जनवरी 2018 को ही सुनवाई के दौरान सरकार ने हाईकोर्ट से समय देने का अनुरोध किया था। कई बार समय देने के बावजूद सरकार की ओर से सकारात्मक जवाब दायर नहीं किया गया। जनहित याचिका पर सुनवाई के दौरान अदालत को बताया गया कि 28 फरवरी 2014 को ही कैबिनेट की बैठक में इसे हरी झंडी दी गई थी। इसमें डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर अस्पताल के आधुनिकीकरण का फैसला लिया गया था। अस्पताल और रिसर्च सेंटर का संचालन सरकार के विभाग द्वारा ही किया जाना है। सरकार की ओर से निर्णय लिए जाने का खुलासा होने के बाद अदालत ने गत समय अस्पताल की सेवा और सुविधाओं में विस्तार करने के आदेश देकर याचिका का निपटारा कर दिया था। हाईकोर्ट के आदेशों के बावजूद उचित निर्णय नहीं होने के कारण अब अवमानना की याचिका दायर की गई।
आशा वर्करों सहित अन्य आंगनवाड़ी कर्मियों ने अपनी पंद्रह विविध प्रलंबित मांगों को लेकर संविधान चौक में आईटक के बैनर तले धरना आंदोलन किया। इसमें आशा व गट प्रवर्तकों को मानधन की बजाय इक्कीस हजार रुपये वेतन देने, कोरोना काल में काम करने वाली कर्मचारियों को पाँच सौ रुपये रोजाना मानधन देने, एपीएल बीपीएल शर्त रद्द करने सहित अन्य मांगे जिलाधिकारी के माध्यम से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से की गई। All India Trade Union Congress से संलग्न महाराष्ट्र राज्य आंगनवाड़ी बालवाड़ी कर्मचारी यूनियन, महाराष्ट्र राज्य आरोग्य खाते आशा व गट प्रवर्तक संगठन, राज्य शालेय पोषण आहार कर्मचारी यूनियन, राज्य ग्रामीण जीवनोन्नति कर्मचारी संगठन के सैकड़ों कर्मियों ने धरना आंदोलन में भाग लिया। मांगों को लेकर जमकर नारेबाजी की गई। आईटक के महासचिव श्याम काले के नेतृत्व में आंदोलन किया गया। आंदोलन को किसान नेता Arun Bankar, state electricity workers federation के Chandrashekhar Maurya, vocational teachers association अध्यक्ष Yugal Rayulu, general insurance employees union के महासचिव प्रशांत दीक्षित ने भी संबोधित कर अपने संगठन की ओर से समर्थन दिया। प्रधानमंत्री के नाम अपनी मांगों का ज्ञापन जिलाधिकारी को सौंपा गया। काले ने बताया कि केंद्र सरकार की जनविरोधी नीतियों के खिलाफ एक करोड़ नागरिकों का हस्ताक्षर कर निवेदन भेजने का निर्णय लिया गया। Nagpur से निर्यात बढ़ाने की संभावनाएं हैं, इसके लिए बुनियादी सुधार काफी हो चुके हैं। कारोबार को और अधिक बढ़ाने की संभावना को तलाश करने के लिए जिला प्रशासन पूर्ण सहयोग करेगा। जिलाधिकारी आर विमला ने बतौर मुख्य अतिथि ये विचार व्यक्त किए। वह जिला उद्योग केंद्र विदेश व्यापार महानिदेशालय की ओर से विदर्भ इंडस्ट्रीज एसोसिएशन वीआईए में आयोजित वाणिज्य शपथ कार्यक्रम को संबोधित कर रही थी। केंद्र सरकार के निर्देश पर पूरे देश में आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि निर्यात बढ़ाने से देश मजबूत होता है और हमारे देश में निर्यात बढ़ाने की संभावनाएं काफ़ी अच्छी है। कार्यक्रम में विकास आयुक्त मिहान विश्रमन, उद्योग सह आयुक्त ए धर्माधिकारी, महाप्रबंधक गजानन भारती, आईसीडी के संतोष कुमार सिंह, वेद के शिव कुमार राव, सुरेश राठी उपस्थित थे। भारती ने कहा कि जिले से निर्यात बढ़ाने के लिए एक रोड मैप बनाया गया। एक्शन प्लान के तहत ही कार्य को आगे बढ़ाने की योजना है। छोटे से छोटे उद्योगों को भी प्रेरित करने की दिशा में काम होगा। इसके बाद विदर्भ के ग्यारह जिलों के जिला उद्योग अधिकारी के साथ भी चर्चा की गई। वरुण विजय वर्गीय पीए बमने ने प्रस्तुतिकरण दिया। इस अवसर पर मुकुल पाटिल, रवलीन खुराना, मनोहर भोजवानी उपस्थित थे।
तो वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, 1 degree, 3 job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Break के बाद आपका स्वागत है।
ऑटो रिक्शा चालकों में अनुशासन लाने के लिए पुलिस ने कड़ाई करना शुरू कर दिया है। इस संबंध में शुक्रवार को पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार और डीसीपी यातायात सारंग अवध ने जिमखाना में एलपीजी ईंधन स्टेशन मालिकों की बैठक कर इस मुद्दे पर विस्तार से चर्चा की। उनका मकसद ऑटो रिक्शा चालकों के बीच बैज और वर्दी को अनिवार्य बनाना है। Nagpur ट्रैफिक पुलिस ने एलपीजी स्टेशन मालिकों से आग्रह किया कि अगर कोई ऑटो चालक बिना वर्दी और बिना आरटीओ द्वारा जारी बैज के साथ ईंधन लेने के लिए स्टेशन पर आता है तो उसे ईंधन नहीं देना। इस फैसले से शहर के करीब 19,000 ऑटो रिक्शा चालकों पर असर पड़ेगा। इसी तरह पेट्रोल पंप पर दो-दो ट्रैफिक कांस्टेबल तैनात किए जाएंगे, जो ऑटो रिक्शा से लंबित चालान की वसूली करेंगे। बैठक में डीसीपी अवध ने कहा कि शहर में कुछ युवा बिना लाइसेंस या आरटीओ की अनुमति के बिना ही ऑटो रिक्शा चला रहे हैं, जो गैरकानूनी है। इस तरह की हरकत बर्दाश्त नहीं की जाएगी, क्योंकि इससे यात्रियों की सुरक्षा को खतरा है। महिलाओं समेत कई यात्री देर रात ऑटो रिक्शा में सफर करते हैं। ऐसे में यात्रियों की सुरक्षा बेहद जरूरी है। अधिकारियों का कहना है कि कई ऑटो रिक्शा चालक सड़कों पर गलत ढंग से अपने वाहन पार्क करते हैं, जिससे कई महत्वपूर्ण चौकों पर सड़क यातायात बाधित होता है। ऐसे ऑटो रिक्शा के खिलाफ पुलिस सख्ती करते हुए चालान करवाएगी। जो ऑटो रिक्शा चालक चालान का भुगतान नहीं कर रहे हैं, उनसे सख्ती से वसूली की जाएगी। इसके लिए पंप पर जवानों की ड्यूटी लगाई जाएगी ताकि वे कभी भी मोटर वाहन नियम का उल्लंघन करने की हिम्मत न करें। बारिश से बचने के लिए अब सिटी के लोगों ने ब्रिज की छतों का सहारा लेना शुरू कर दिया है। मेट्रो के ब्रिज के नीचे तो बारिश के दौरान दोपहिया वाहन चालकों की भीड़ ही लग जाती है, जिसके चलते फोर व्हीलर वाहनों को निकलने के लिए जगह नहीं मिलती और जाम लगना शुरू हो जाता है। सीताबर्डी स्थित गोवारी ओवरब्रिज के ऊपर से दो जगहों पर मेट्रो रेल लाइन गुजरी है। जब भी तेज बारिश शुरू होती है तो बचने के लिए गोवारी ब्रिज से गुजरने वाले दोपहिया वाहन चालक मेट्रो ब्रिज के नीचे जमा हो जाते हैं, जिससे गोवारी ब्रिज का रास्ता संकरा हो जाता है और कारों को निकलने की जगह भी नहीं बचती। इससे पूरे ब्रिज पर कारों का जाम लग जाता है। फिलहाल तो कुछ दिनों से रोज ही सिटी में बारिश हो रही है। शुक्रवार को भी सुबह से ही धूप निकली, लेकिन दोपहर करीब ढाई बजे कई इलाकों में जोरदार बारिश हुई। कुछ सड़कों पर पानी भर गया तो आरयूबी के नीचे जल जमाव देखा गया। हमेशा की तरह नरेंद्र नगर आरयूबी के नीचे पानी भरने के चलते ट्रैफिक जमा हो गया। एक साइड से ही वाहनों का आना जाना जारी रहा। दोपहर को करीब पौन घंटे जोरदार बारिश हुई। वहीं कुछ इलाकों में बौछारें ही पड़ी। विभाग ने सिटी का अधिकतम तापमान 32.4 और न्यूनतम तापमान 24.5 डिग्री से दर्ज किया।
विभाग ने संभावना जताई है कि आगामी तीन चार दिनों तक सिटी का मौसम कुछ इसी तरह बना रहेगा। मिहान में पिछले कुछ समय में नई कंपनियां आई हैं, रोजगार भी बढ़ा है। इसे देखते हुए और आवासीय प्रोजेक्ट की जरूरत महसूस की जा रही है। एमएडीसी ने चार एकड़ में अत्याधुनिक हाउसिंग सह कमर्शियल कॉम्प्लेक्स बनाने की योजना बनाई है। अजनी लॉजिस्टिक को निर्माण करने की जिम्मेदारी दी गई है। अजनी समूह मिहान में हॉस्पिटल भी बनाने जा रही है। Maharashtra airport development corporation MADC के उपाध्यक्ष तथा प्रबंध निदेशक दीपक कपूर ने कहा कि आने वाले समय को ध्यान में रखकर पहल की गई है। भविष्य में हजारों नौकरियां सृजित होने जा रही है। कई कंपनियां जहां विस्तार करने के मूड में हैं तो कई कंपनियों में उत्पादन शुरू होगा। इससे आसपास रहने के लिए आवास की जरूरत होगी। इसी प्रकार शॉपिंग कॉम्प्लेक्स की भी जरूरत महसूस की जा रही थी। कोरोना के कारण रफ्तार कम हुई थी, लेकिन अब सही दिशा में काम आगे बढ़ रहा है। उन्होंने कहा कि एविएशन, IT और एग्री सेक्टर में हजारों रोजगार सृजित होने की संभावना जताई जा रही है। सही समय पर प्रोजेक्ट बनेंगे तो रहने वालों को भी सुविधा होगी। कपूर ने बताया कि एचसीएल ने मिहान परिसर में 20 एकड़ जमीन ली है। इसमें कंपनी अपने कर्मचारियों के लिए क्वार्टर बनाएगी। इससे भी लोगों को रहने के लिए पर्याप्त जगह उपलब्ध होगी। मिहान में पहले से ही महिंद्रा, मोराज, एनआईटीपीएल जैसी कंपनियां हाउसिंग प्रोजेक्ट पूर्ण कर चुकी हैं। एमएडीसी का मानना है कि निकट भविष्य में मिहान में 5000 से 7000 फ्लैट्स की जरूरत महसूस की जाएगी। अब इसे कदम उठाने से लोगों को इसका लाभ समय पर मिलेगा। संघ लोक सेवा आयोग द्वारा 2020 में ली गई अंतिम परीक्षा का परिणाम शुक्रवार को घोषित किया गया। इसमें Nagpur सहित विदर्भ के छह युवाओं को सफलता मिली। जिलाधिकारी कार्यालय में नायब तहसीलदार पद पर कार्यरत स्नेहल वसंतराव ढोके भगत ने भी जगह बनाई। वहीं वर्धा के संकेत वाघे, वरोरा के आदित्य चंद्रभान जीवने, श्रीकांत रामराव मोडक, प्रणव विनोद ठाकरे व स्वरूप रविंद्र दीक्षित को भी अच्छी रैंक मिली है। संघ लोक सेवा आयोग द्वारा ली गई अंतिम परीक्षा के परिणाम में संकेत वाघे को दो सौ निन्यानवेवीं रैंक मिली। वहीं आदित्य जीवने तीन सौ निन्यानवे, प्रणव ठाकरे चार सौ छिहत्तरवें, श्रीकांत मोडक चार सौ निन्यानवे, स्नेहल ढोके पाँच सौ चौसठवें और स्वरूप दीक्षित सात सौ उनपचासवें स्थान पर रहे। यूपीएससी द्वारा जनवरी में मुख्य परीक्षा ली गई थी। वहीं साक्षात्कार अप्रैल से अगस्त तक चले थे। मूलतः यवतमाल की निवासी स्नेहल ढोके ने इससे पहले महाराष्ट्र लोक सेवा आयोग की परीक्षा में सफलता हासिल की थी। विवाह के बाद से त्रिमूर्ति नगर में रहने वाली स्नेहल ने कंप्यूटर साइंस में इंजीनियरिंग की डिग्री ली। करियर में आगे बढ़ने की ललक की वजह से एमपीएससी दी थी। इन दिनों जिलाधिकारी कार्यालय में गृह विभाग में नायब तहसीलदार पद पर कार्यरत है। नौकरी के साथ ही यूपीएससी की तैयारी शुरू की और इसमें भी सफलता हासिल कर ली। वरोरा के आदित्य जीवने की प्राथमिक व माध्यमिक शिक्षा वरोरा में ही हुई है। दसवीं के बाद नारायणा विद्यालय से बारहवीं तक पढ़ाई की। बाद में आदित्य ने यशवंतराव चव्हाण अभियांत्रिकी महाविद्यालय से मैकेनिकल ब्रांच में बीई किया। आदित्य को तीसरी परीक्षा में सफलता मिली है।
विदर्भ राज्य आंदोलन समिति ने राज्य सरकार द्वारा महानगर पालिका चुनाव बहुसदस्यीय प्रभाग पद्धति से कराने के आदेश का विरोध किया है। समिति की बैठक में मुख्य संयोजक राम नेवले ने कहा कि मुंबई में ही वार्ड सिस्टम रखा गया और शेष पूरे राज्य में प्रभाग पद्धति, इसका विरोध किया जाएगा। उन्होंने कहा कि सरकार के इस निर्णय को हाई कोर्ट में चुनौती दी जाएगी। समिति की ओर से 27 सितंबर को जिलाधिकारी को निवेदन देकर प्रभाग पद्धति को रद्द कर वार्ड पद्धति से चुनाव कराने की मांग की जाएगी। नेवले ने कहा कि राजधानी मुंबई में कब्जा जमाने के लिए वार्ड पद्धति और उपराजधानी में प्रभाग पद्धति से चुनाव कराना ही इस सरकार की नीयत पर सवालिया उंगली उठाता है। एक ही राज्य में दो चुनाव प्रक्रिया कैसे हो सकती है? राज्य में तीन पार्टियों की सरकारें हैं। तीन सदस्यीय प्रभाग सिस्टम से चुनाव कराने का निर्णय लिया गया ताकि एक प्रभाग से तीनों पार्टी के उम्मीदवार उतारे जाए और पैसा खर्च कर सत्ता हथियाए। इस निर्णय से आम नागरिक और छोटे दल चुनाव लड़ने की हिम्मत नहीं कर पाएंगे। मुख्यमंत्री और चुनाव आयोग को एक वार्ड के एक पार्षद चुनाव पद्धति लागू करने की मांग का पत्र भेजा जाएगा।
तो VKB NEWS के सुबह के प्राइम टाइम में अब तक के लिए इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।